Hi guys, Baat Ball देख रहे हैं आप, प्रशांत हूं मैं आपके साथ में। सभी के मन में सवाल है कि mukesh choudhary कौन है, तो बता दूं कि धोनी ने इस खिलाड़ी की किस्मत बदली है। अ, mukesh choudhary का अगर जर्नी जाननी है तो आप पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। mukesh choudhary दरअसल राजस्थान के भीलवाड़ा में जन्मे हैं। जी हाँ, महाराष्ट्र से घरेलू क्रिकेट खेलते हैं लेकिन राजस्थान के भीलवाड़ा में जन्मे हैं। 6 जुलाई 1996 को, 6 जुलाई 1996 को उनका जन्म होता है भीलवाड़ा। उसके बाद में वो पिता के साथ में महाराष्ट्र चल जाते हैं। बाएं हाथ के तेज गेंदबाज है, इसलिए वो चेन्नई की टीम में है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि वो साल दो हज़ार, अ, जो इक्कीस गया है उसमें चेन्नई सुपर किंग्स के नेट बॉलर थे और उसके बाद धोनी को उनकी रफ्तार और स्विंग काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। आपको पता ही है कि दीपक चाहर भी स्विंग गेंदबाजी कराते हैं और धोनी को स्विंग गेंदबाज काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं। और उसके बाद में जो नेट बॉलर थे वो बन गए प्रमुख बॉलर इस साल। अब भीलवाड़ा जब भी आते हैं, 4 साल पहले गए थे mukesh choudhary भीलवाड़ा और वहाँ पे वो नाना नानी के घर गए। गोपीलाल गढ़वाल उनके नाना हैं और उन्होंने बताया कि उनको बेहद पसंद है मक्की की रोटी और दलिया। जी हाँ, राजस्थान से है तो मक्की की रोटी पसंद होगी और दलिया काफ़ी ज़्यादा खाते हैं, नानी हमेशा उनके लिए बनाती हैं। तो mukesh choudhary ने अभी कुछ ही मैचेस खेले हैं। दो दो हज़ार सत्रह में उन्होंने घरेलू क्रिकेट के लिए डेब्यू किया था और लेफ्ट हैंडर हैं तो इसलिए ज़्यादा, अ, प्रमुखता दी जाती है भारत में, क्योंकि, अ, ज़हीर खान के बाद ऐसा कोई गेंदबाज नहीं आया। तलाश है, दीपक चाहर नहीं है, लेकिन mukesh choudhary जो हैं वो आज कमाल कर रहे हैं और शुरुआत के सभी प्रमुख विकेट उन्होंने लिए हैं। और जो dawaled ब्रेविस थे, A B de Villiers, A B baby को जल्दी रवाना कर दिया। तो mukesh choudhary के बारे में आपकी क्या राय है आप हमें ज़रूर बताएं। साथ ही स्पीड जो गन है, अ, उसको आज काफ़ी ज़्यादा चौंका रहे हैं mukesh choudhary. तो I hope mukesh choudhary की छोटी सी जर्नी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। नेट बॉलर से लेके प्रमुख बॉलर 20 लाख रुपए में खरीदे गए और आगे जाके प्राइस बढ़ सकता है, जैसे कि दीपक चाहर का बढ़ा था। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। साथ ही Baat and Ball को तमाम अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करते रहिए। नमस्कार।